Hello friends, welcome to my channel My Paradise. Friends, मैं जो आपको प्लांट दिखाने जा रही हूँ ये बहुत ही Beautifulflowerplant है। इसे Primrose कहते हैं और कुछ लोग इसे Primula Vulgaris नाम से भी जानते हैं। यह एक इंडोर और आउटडोर प्लांट है और ये पेरिनियल होता है। यह लेट विंटर से शुरू होकर जो है अर्ली स्प्रिंग तक रहता है। अगर आप इसकी देखभाल अच्छे से करेंगे तो यह लंबे समय तक चल जाता है। इन्हें स्मॉल पॉट्स में लगाएं तो ये कंफर्टेबल रहते हैं। पॉट ऐसा हो कि जिसमें मॉइस्चर मिलता रहे और ड्रेनेज होल भी अच्छा हो, जिससे कि रूट रोट होने की संभावना कम हो जाती है। इसमें बहुत सारे कलर आते हैं और सभी बहुत सुंदर लगते हैं। ये इसके फ्लावर जो हैं बंचेस में होते हैं। इनकी स्टेम जो है लंबी होती है, जिस पर अम्ब्रेला के फॉर्म में फ्लावर लगते हैं और ये बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। इनकी लीव्स भी देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल होती है। इस पर रिंकल्स होते हैं और ये थोड़ी सी ट्विस्टेड होती है। जब पुराने फूल सूख जाएं तो उन्हें हटा दें, इससे और नए नए फूल आते रहेंगे। और इसको हम ग्राउंड में भी एज ए बाउंड्री भी लगा सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगता है ये। विंटर में इस प्लांट को टू टू थ्री आवर्स की सनलाइट मिले तो काफ़ी है। ज़्यादा तेज़ धूप जो है ये झेल नहीं पाता, इसके फ्लावर सूख जाते हैं। इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में भी ये चल जाता है। और समर में इसे दूसरे प्लांट के साथ रखें जहाँ इसे मॉइस्चर मिलता रहे। आप इसे साउथ फेसिंग विंडो पर रख सकते हैं या फिर ग्रीन नेट के नीचे भी रख सकते हैं। इसकी जो सॉइल है वो वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, जिसमें कि पानी बिल्कुल ना रुके। और इसके लिए चार इंच का पॉट ठीक रहता है। सॉइल तैयार करते समय आप उसमें बोन मिल भी मिला सकते हैं। और वर्मी कंपोस्ट की जगह अगर आपके पास <clears throat> लीफ मोल्ड हो तो यह भी बहुत अच्छा रहता है। इससे सॉइल जो है पोरस रहती है और गर्मी के मौसम में जो है सॉइल ठंडी रहती है, जिससे प्लांट को कोई नुकसान नहीं होता। और इसमें कोई भी फंजीसाइड पाउडर या नीम खल ज़रूर डाल दें, इससे फंगस लगने का खतरा कम हो जाता है। और हर पंद्रह दिन में लिक्विड फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। वैसे इसे ख़ास फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। एक बार आप रिपोर्टिंग के समय जो मिला देंगे वो भी काफ़ी रहता है।
इसमें पानी तभी दें जब इसकी टॉप लेयर थोड़ी सी ड्राई हो जाए। इसकी सॉइल को मॉइस्ट साइड में रखें और कभी भी प्लांट को ऊपर से पानी ना डालें। अगर लीव्स गंदी हो रही हैं तो पानी से स्प्रे करें और यह काम जो है मॉर्निंग में ही करें, जिससे कि शाम तक पानी ड्राई हो जाए। इससे फंगस नहीं लगेगा और लीव्स पर जो है नीम ऑयल का स्प्रे भी करते रहें, जिससे ये पेस्ट से बचा रहेगा। इसकी लीव्स पर छोटे छोटे हेयर्स होते हैं जिनसे कि टॉक्सिक सब्सटेंस निकलता है। अगर ये स्किन से टच हो जाए तो वहाँ इरिटेशन पैदा करता है और वहाँ लाल चकत्ते हो सकते हैं। पेट्स जैसे कि कैट और डॉग को भी इनसे बचा कर रखें, उसके, उनके लिए भी यह टॉक्सिक है। प्रोपोगेशन की बात करें तो प्रोपोगेशन बाय सीड और बाय डिवाइडिंग हो जाता है। सीड से ग्रो करने के लिए ऐसे सीड लें जो कि मार्च या अप्रैल में बने हों। इनको लगाने का जो बेस्ट टाइम है वो सितंबर अक्टूबर होता है, जब वेदर थोड़ा सा कूल होता है और सॉइल हल्की सी गर्म होती है, तब प्लांट अच्छे से ग्रो करता है। और डिवाइड करके लगाना हो तो लेट स्प्रिंग बेस्ट है। जब नर्सरी से लाकर लगाएं तो ध्यान रखें कि रूट बॉल ना टूटे। फ्रेंड्स, अभी मैंने ला, अपनी लास्ट वीडियो जो बनाई थी फ्लावर प्लांटिंग की, उसमें मैंने दिखाया था कि इसको कैसे रिपोर्ट करना है। तो इसकी रूट बॉल का खासकर ध्यान रखें कि वो टूटे ना, क्योंकि इसकी रूट्स जो हैं डेलिकेट होती हैं। जो लीफ सॉइल को टच कर रही हैं उन्हें भी हटा दें और फर्स्ट टाइम जो है अच्छे से वाटरिंग करें। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो आप लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.